गायों की नस्ल। Maine-Anjou गाय, नर Maine-Anjou गाय का वजन 1000 से 1500 किलोग्राम होता है और मादा Maine-Anjou गाय का वजन 850 से 1000 किलोग्राम होता है। मेन और फ्रांस की अंजू नदी घाटियाँ। पारंपरिक रंग सिर, पेट, पीछे के पैरों और पूंछ पर सफ़ेद निशान के साथ बहुत गहरा लाल होता है। शरीर के अन्य हिस्सों पर सफ़ेद रंग भी आम है। ब्रीडर्स ने हाल ही में ठोस काले रंग के लिए चुना है। Galloway गाय, नर Galloway गाय औसत 800 किलोग्राम होता है। मादा Galloway गाय 1000 किलोग्राम से अधिक हो सकता है। Galloway काला, डन या लाल हो सकता है। बेल्ट गैलोवेस काले, धूसर या लाल रंग के होते हैं, जो बिना किसी विराम के पूरी तरह से जानवर की परिधि के चारों ओर एक सफ़ेद बेल्ट के साथ होते हैं। सफ़ेद Galloway काले, डन या लाल बिंदुओं, कान, नाक, पैर के साथ सफ़ेद रंग के होते हैं। Galloway स्वाभाविक रूप से परागित होते हैं। वे लंबे समय तक जीवित रहते हैं, रोग के प्रति बहुत प्रतिरोधी होते हैं और प्रबंधन में आसान होते हैं। ब्राउन स्विस गाय, नर ब्राउन स्विस गाय 900 किलोग्राम होती है। मादा ब्राउन स्विस गाय 590 से 640 किलोग्राम होती है। ब्राउन स्विस मवेशी मूल रूप से एक dairy मवेशी नस्ल है और इसे मुख्य रूप से दूध उत्पादन उद्देश्यों के लिए लिया जाता है। गाय का दूध अन्य प्रसिद्ध dairy नस्लों और क्रीम में छोटे वसा ग्लोब्यूल्स की तुलना में लंबी श्रृंखला फैटी एसिड के साथ विलक्षण है। यह भिन्नता तात्पर्य यह है कि ब्राउन स्विस गायों के दूध में क्रीम अधिक तेजी से बढ़ती है। Limousin गाय, नर Limousin गाय का वजन 1000 से 1300 किलोग्राम, मादा Limousin गाय का वजन 650 से 850 किलोग्राम होता है। थूथन पर कोई रंजकता या काले धब्बे, कोट पर कहीं भी काले या सफ़ेद बाल, विशेष रूप से कानों में, पूंछ के अंत में और थूथन के आसपास कहीं भी सफ़ेद बाल। विभिन्न नस्लों के मानक बिंदुओं में से किसी के लिए पाँच से कम की संख्या को समाप्त करना एक कठिन या शातिर स्वभाव, शांत करना मना है। हियरफोर्ड गाय, नर हियरफोर्ड गाय का वजन 816 किलोग्राम होता है। मादा हियरफोर्ड गाय का वजन 544 किलोग्राम होता है। हियरफोर्ड दक्षिण पश्चिम इंग्लैंड में हियरफोर्डशायर में उत्पन्न हुआ और व्यवस्थित रूप से सुधार या उन्नत किए जाने वाले शुरुआती ब्रिटिश मवेशियों में से एक है। शुरुआती समय में उन्हें बाजार के लिए मोटा होने से पहले छह या सात साल के लिए काम के बैलों के रूप में इस्तेमाल किया जाता था, जो कि विशाल जानवरों में विकसित होने के लिए जुताई के लिए उपयोग किए जाते थे। सिमेंटल गाय, सिमेंटल गाय के साथ लगभग 135 से 150 सेमी लंबा और 150 से 160 सेमी पर बैल के साथ अच्छी मांसपेशियों वाला एक बड़ा फ्रेम है। उनके उपयोग के आधार पर उनका वजन भिन्न हो सकता है, लेकिन गायों का वजन लगभग 700 से 900 किलोग्राम और बैल का वजन 1300 किलोग्राम हो सकता है। सिमेंटल या स्विस फ्लेकवेह दोहरे उद्देश्य वाले मवेशियों की एक स्विस नस्ल है। इसका नाम सिमेंटल के नाम पर रखा गया है। सिम्मे नदी की घाटी, बनीज ओबरलैंड में, स्विट्जरलैंड में बन के कैंटर में। यह सफ़ेद निशान के साथ लाल रंग का होता है और दूध के लिए खरीदा जाता है।